Bihar madhya nishedh sipahi एडमिट कार्ड का लिंक आ गया है तो एडमिट कार्ड कैसे डाउनलोड करना है और एग्जाम से संबंधित महत्वपूर्ण निर्देश देख लीजिए। ओ एम आर सीट भी आप लोगों को दिखाएँगे कैसे क्या आप लोगों को फिलअप करना है और कोई भी गलती नहीं करना, नहीं तो कितना भी आप अच्छा बना कर आइएगा आपका रिजल्ट नहीं होगा। तो चलिए एग्जाम से संबंधित महत्वपूर्ण निर्देश देख लीजिए। अगर आप madhya nishedh sipahi का एडमिट कार्ड डाउनलोड करना चाहते हैं तो प्रोविजन डिपार्टमेंट इस टैब पर आप लोगों को क्लिक करना है। क्लिक करने के बाद यहाँ पर आज की डेट में 9 फरवरी 2022 का यहाँ पर आप लोगों को ऊपर में नोटिस दिखेगा और नीचे में एडमिट कार्ड का लिंक है। इस लिंक पर आप क्लिक करके एडमिट कार्ड डाउनलोड कर सकते हैं। एडमिट कार्ड डाउनलोड करने के लिए जो चाहिए mobile number, date of birth, जिस मोबाइल नंबर से आप फॉर्म फिलअप किए थे, नहीं तो registration number, date of birth से लॉगिन कीजिएगा और एडमिट कार्ड आ जाएगा, वहाँ से डाउनलोड कर सकते हैं। सेंटर कहाँ दिया गया आप लोगों का ये भी डाउट होगा, तो इसके बारे में भी आप लोगों को बताएंगे। तो चलिए सबसे पहले आप एग्जाम से संबंधित बहुत ही महत्वपूर्ण निर्देश देख लीजिए। और इसके बाद यहाँ पर देखिएगा तो दिया हुआ है madhya nishedh sipahi ई प्रवेश पत्र संबंधी सूचना, एडमिट कार्ड से संबंधित सूचना दिया हुआ है। टोटल सीट जो है इसमें तीन सौ पैंसठ है। विज्ञापन संख्या जीरो टू दो हज़ार इक्कीस के अंतर्गत यह भर्ती दिया गया और लिखित परीक्षा सत्ताईस फरवरी दो हज़ार बाईस रविवार को एक पाली में आयोजित की जाएगी। टोटल कैंडिडेट की बात करें तो इसमें टोटल तीन लाख कैंडिडेट फॉर्म फिलअप किए हैं, तो बहुत अच्छा जॉब है और एग्जाम बहुत ही सख्ती तरीके से लिया जाएगा। तो इसलिए आप लोग अभी बीस दिन बचा हुआ है तो अच्छे तरीके से तैयारी कर लीजिए, बिल्कुल आपका रिजल्ट हो जाएगा। फिर इसके बाद सत्ताईस मार्च को फायरमैन का भी एग्जाम लिया जाएगा और हम आप लोगों को कई बार बताए भी थे कि यह परीक्षा बिल्कुल समय पर ली जाएगी और इसका डेट बिल्कुल भी पोस्टपोन नहीं होगा। और आज भी आप लोगों को बताए थे कि आज ही एडमिट कार्ड का लिंक आ जाएगा और कल से आप एडमिट कार्ड डाउनलोड कर पाइएगा। तो कल नहीं, आज रात बारह बजे से ही यानी दस फरवरी से आप एडमिट कार्ड डाउनलोड कर पाइएगा। लिंक अभी दे दिया गया है लेकिन अभी लॉगिन नहीं होगा, वहाँ पर टाइमर लगा हुआ है। तो जैसे ही बारह बजेगा रात में, इसके बाद लिंक जो है एक्टिव हो जाएगा और वहाँ से आप mobile number, date of birth नहीं तो registration number, date of birth से लॉगिन करके एडमिट कार्ड डाउनलोड कर सकते हैं। और आप तैयारी करना चाहते हैं और एग्जाम के सेम पैटर्न पर प्रैक्टिस सेट देना चाहते हैं तो एप्लीकेशन से कोर्स ज्वाइन कर लीजिए, बहुत ही कम प्राइस पर प्रैक्टिस सेट उपलब्ध है। प्रैक्टिस सेट में आप लोगों को इंपॉर्टेंट क्वेश्चन भी करवाएंगे और साथ में एग्जाम के सेम पैटर्न पर आप लोगों को प्रैक्टिस सेट भी मिलेगा। तो इसमें पचास प्लस प्रैक्टिस सेट है और हिंदी हो गया, जीके करेंट अफेयर्स, Bihar GK का आप लोगों को इंपॉर्टेंट वीडियो और पीडीएफ भी मिल जाएगा, वहाँ से आप तैयारी कर सकते हैं। डेट यहाँ पर देखिएगा तो सत्ताईस फरवरी दो हज़ार बाईस रविवार को एक पाली में एग्जाम है, दस बजे से लेकर के बारह बजे के बीच में दो घंटों की यह परीक्षा है। और इस परीक्षा में टोटल एक सौ क्वेश्चन पूछा जाएगा। निगेटिव मार्किंग नहीं है, यानी कोई भी इसमें निगेटिव मार्किंग नहीं है, इसलिए आप लोगों को सभी सौ क्वेश्चन अटेम्प्ट करना है। रिपोर्टिंग टाइम जो है नौ बजे से शुरू है, यानी आप एग्जाम हॉल में नौ बजे से प्रवेश कर सकते हैं। एक चीज़ आपको अच्छे से ये ध्यान रखना है कि इस एग्जाम में हो सकता है कि आपको आधा घंटा पहले रिपोर्टिंग टाइम बंद कर दिया जाए, साढ़े नौ बजे तक ही हो सकता है कुछ सेंटर पर आप लोगों को प्रवेश करने दिया जाए, इसलिए आप समय से नौ बजे पहुंच जाइएगा। और सेंटर होम ही दिया गया है, यानी आपके ज़िला में ही सेंटर है, तो आपके ज़िला में ही सेंटर रहेगा, इसलिए आप समय से नौ बजे तक हर हाल में सेंटर पर पहुँच जाइएगा। और पिछली बार Bihar Police में भी बहुत सारे सेंटर पर क्वेश्चन पेपर वायरल हो जाता है, आंसर की वायरल हो जाता है, उस कारण से रिपोर्टिंग टाइम आधा घंटा पहले ही रखा जाता है, यानी साढ़े नौ बजे तक ही एग्जाम हॉल में आप लोगों को प्रवेश करने दिया जाएगा।
हो सकता है कि इस बार भी ऐसा करे, इसलिए आप लोग समय से पहुँच जाइएगा साढ़े नौ बजे तक। आप लोगों को हर हाल में वहाँ पर पहुँच जाना। वैसे आप ये टारगेट रखिए, नौ बजे से पहले चले जाएँगे, नौ बजे जैसे रिपोर्टिंग शुरू होगा एग्जाम हॉल में प्रवेश कर जाएँगे। और एग्जाम बहुत ही सख्ती तरीके से लिया जाएगा। जिस तरह से दरोगा का एग्जाम लिया गया था तो क्वेश्चन पेपर आंसर की कुछ भी सोशल मीडिया पर आप लोगों को वायरल देखने को नहीं मिलेगा। तो परीक्षा बिल्कुल सही तरीके से ली जाएगी और जो भी पढ़ने वाले कैंडिडेट है उसी का रिजल्ट होगा। तो यहाँ पर है दस फरवरी 2022 से आप एडमिट कार्ड डाउनलोड कर सकते हो और इसका प्रिंट आउट आपको ले लेना है। एडमिट कार्ड सिर्फ आप लोगों को वेबसाइट से डाउनलोड करना है, डाक के माध्यम से नहीं भेजा जाएगा। और एग्जाम में आप लोगों के पास जो होना चाहिए एक आईडी प्रूफ होना चाहिए एग्जाम देने के लिए, तो मतदाता पहचान पत्र दिया हुआ है, यानी voter ID card, passport, driving licence, PAN card, Aadhaar card को इसमें से कोई एक डॉक्यूमेंट आप लोगों को वैध फोटोयुक्त पहचान पत्र ले जाना है। आधार कार्ड आप साथ में लेते जाइएगा और एडमिट कार्ड इसके बाद आप लोगों के एग्जाम हॉल में प्रवेश करने दिया जाएगा। अगर एडमिट कार्ड पर फोटो फ्रेश नहीं है या फिर नहीं है तो उस कंडीशन में आप लोगों को दो फोटोग्राफ हाल ही का खिंचा हुआ लेकर जाना है। अगर एडमिट कार्ड पर फोटो फ्रेश है तो नया फोटो आप लोगों को ले जाने की ज़रूरत नहीं है। अगर वेबसाइट से आप एडमिट कार्ड डाउनलोड नहीं कर पाते हैं, चौबीस फरवरी और पच्चीस फरवरी को आप सी एस बी सी का ऑफिस जाकर भी एडमिट कार्ड प्राप्त कर सकते हैं। इसके लिए आप लोगों को आवेदन का रिसीविंग देना पड़ेगा जो आप फॉर्म फिलअप किए थे। और सेंटर लिस्ट जो है, सभी जहां भी सेंटर बनाया गया सभी का लिस्ट 10 फरवरी 2022 को ऑफिशियल वेबसाइट पर दे दिया जाएगा। उससे आपको मिलान कर लेना है कि आपका जो भी एडमिट कार्ड पर सेंटर दिया हुआ सही है या गलत। इसके बाद यहाँ पर ज़रूरी सूचना देख लीजिए, आपके लिए बहुत ही ज़रूरी है। यहाँ पर लिखित परीक्षा संबंधित उत्तर पुस्तिका ओ एम आर सीट पर मुद्रित निर्देश का प्रतिरूप यानी स्पेसिमेन कॉपी अभ्यर्थियों की सुविधा के लिए सी एस बी सी के वेबसाइट पर दिया गया। नीचे आप लोगों को ओ एम आर सीट भी दिखाएंगे और इसमें आप लोगों को roll number, question booklet number और राइटिंग भी लिखाया जाती है। ये सब आप लोगों को सही तरीके से फिलअप करना। अगर इसमें किसी भी प्रकार का मिस्टेक कीजिएगा तो सीधे बाहर हो जाइएगा। अभी दरोगा का पीटी एग्जाम का रिजल्ट दिया गया है तो साढ़े चार लाख कैंडिडेट में से सोलह हज़ार कैंडिडेट का रोल नंबर, क्वेश्चन बुकलेट या सिग्नेचर करना भूल गए थे, इन कारणों से सीधे रिजेक्ट कर दिया गया है। तो आप कितना भी अच्छा बने अगर ये सब गलती कर देते हैं, रोल नंबर सही से नहीं फिलअप करते हैं, क्वेश्चन बुकलेट नंबर गलत फिलअप कर देते हैं या फिर सिग्नेचर करना भूल जाते हैं तो आपको रिजेक्ट कर दिया जाएगा। तो इसलिए आप लोगों को बिल्कुल सावधानी से फिलअप करना है। और यहाँ पर स्पष्ट लिखा हुआ है उनकी उत्तर पुस्तिका का मूल्यांकन नहीं किया जाएगा और उपर्युक्त त्रुटियों से बचाव हेतु अभ्यर्थियों को सलाह दी जाती है कि लिखित परीक्षा के पूर्व वेबसाइट पर दिए गए लिखित परीक्षा संबंधित महत्वपूर्ण निर्देशों का अध्ययन कर ले और ओ एम आर सीट का जो कॉपी दिया हुआ है इसको आप देख लीजिए। ओ एम आर सीट का यहाँ पर बैक साइड दिया हुआ है, अनुदेश है, तो इसी तरह से दिया हुआ रहेगा, सेम आप लोगों को एग्जाम हॉल में भी मिलेगा। और इसके लिए पेन कौन सा यूज करना है, ब्लू या ब्लैक कोई एक पेन आप यूज कर सकते हैं। यहाँ पर स्पष्ट लिखा हुआ है यूज ब्लू या ब्लैक पेन, कोई एक ही पेन आप लोगों को यूज करना है। तो बेस्ट रहेगा ब्लू या ब्लैक में से कोई एक पेन लेकर जाइएगा। जेल पेन आपको नहीं लेकर जाना है। तो जेल पेन में होता क्या है कि अगर आप इस तरह से गोला को रंगिएगा तो यहाँ पर होता क्या है कि इंक बाहर आ जाता है या घिसाने का डर रहता है, इसलिए तो आपको बॉल पॉइंट पेन ही यूज करना है। बॉल पॉइंट पेन यानी जो जिससे आप लोग लिखते हैं वही पेन आप लोगों को यूज करना है। जेल पेन बिल्कुल भी यूज नहीं करना है। और यहाँ पर निर्देश देख लीजिए।
इस तरह से आप लोगों को रोल नंबर फिलअप करना है, question booklet number fill up करना है। यहाँ पर इस बार क्या है कि पिछली बार तो दे दिया गया था फ्रंट पेज ही, लेकिन इस बार सिर्फ बैक साइड दिया गया है। तो पिछले एग्जाम का यहाँ पर ओ एम आर सीट देख लीजिए, ये फॉरेस्ट गार्ड से संबंधित एग्जाम का है। यहाँ पर आप देखिएगा तो O M R answer sheet उत्तर पत्रक इसी तरह से सेम रहेगा। और यहाँ पर है लिखा हुआ केवल नीले काले बॉल पॉइंट पेन का प्रयोग करें, यानी ब्लू या ब्लैक पेन में से कोई एक आप यूज कर सकते हैं। यहाँ पर रहेगा आंसर शीट नंबर और यहाँ पर बार कोड है, तो आप लोगों को सही तरीके से ओ एम आर सीट में फिलअप करना है, जिससे यहाँ पर बार कोड जो है ये घिसे ना। अगर थोड़ा बहुत ये घिस जाएगा तो O M R sheet scanning नहीं होता है, तो ये सब यहाँ पर नहीं होना चाहिए। और पीछे में एक कार्बन कॉपी भी दिया हुआ रहता है, तो कार्बन कॉपी को आप लोगों को अलग नहीं करना है, इसी में अटैच रहने देना। एक और डाउट रहता है कुछ स्टूडेंट को कि क्या कार्बन कॉपी पर जो गोला है उसको भी रंगना है, तो कार्बन कॉपी पर जो गोला रहता है उसको नहीं रंगना है, ये इसमें अटैच रहता है। इस पर जो भी आप जैसे रोल नंबर यहाँ पर वन आप रंगिएगा तो कार्बन कॉपी में ऑटोमेटिक वहाँ पर फिलअप हो जाती है। ये इसलिए रहता है कि यहाँ पर आयोग के पास सुरक्षित रखने के लिए, तो उसको आप लोगों को अलग नहीं करना है और कार्बन कॉपी पर नहीं रंगना है। ये जो फ्रंट का पेज रहेगा सेम इसी तरह से रहेगा। और यहाँ पर अनुच्छेद लिखना है हिंदी अथवा अंग्रेजी किसी एक भाषा में, तो ये कहाँ से लिखना है, तो क्वेश्चन पेपर पर दिया हुआ रहता है, तीन से चार लाइन अच्छे विचार रहेगा, या किसी महापुरुष से रिलेटेड दिया हुआ रहता है, क्वेश्चन पेपर पर आप लोगों को मिल जाएगा। क्वेश्चन पेपर पर टॉप में ही रहता है, तो यहाँ पर आप लोगों को अपने राइटिंग में इसमें लिखना है। ये मिलाया जाता है जब आप फिजिकल देने जाइएगा, वेरिफिकेशन के समय राइटिंग मैच किया जाता है कि आप ही परीक्षा दिए थे या कोई और। ये क्लियर हो गया। और कार्बन कॉपी के बारे में भी आप समझ लिए कि कार्बन कॉपी आप लोगों को अलग नहीं करना। अब यहाँ पर देखिएगा तो रोल नंबर है, तो रोल नंबर आप लोगों को एडमिट कार्ड से बिल्कुल सही तरीके से फिलअप करना है। फिलअप कैसे करना है, तो इसका सबसे बेस्ट तरीका ये रहेगा, जैसे अगर आपका रोल नंबर नौ से शुरू है तो नाइन टू है, इसमें आप इस तरह से फिलअप कर दिए। और अगर आप चाहते हैं कि गलती ना हो तो इसके लिए आप क्या कीजिए, जैसे यहाँ पर नौ है तो नौ को मिला करके थोड़ा सा यहाँ पर आप पॉइंट दे दीजिए, फिर टू को मिला करके यहाँ पर थोड़ा सा पॉइंट दे दीजिए। होता क्या है कि कभी कभी आपको लगेगा ये नौ है यहाँ पर सामने में, लेकिन होगा क्या कि आठ में रंग आ जाएगा, तो उस कंडीशन में रिजेक्ट हो जाएगा। तो एक बार आप इस तरह से मिला करके थोड़ा थोड़ा पॉइंट यहाँ पर दे दिए, जहाँ जहाँ आपका, जैसे यहाँ पर चार है तो चार आप ढूंढिएगा कहाँ है, चार है यहाँ पर, थोड़ा सा पॉइंट दे दिए। फिर एक बार आप फिर से मिला लीजिए कि जो आप यहाँ पर पॉइंट दिए हैं ये सही है या गलत है। अब अगर सही है तो यहाँ पर जहाँ जहाँ आप पॉइंट दिए हैं मिलाते जाइए, नौ है, फिर यहाँ पर टू में पॉइंट दिए थे तो टू को इस तरह से रंग दीजिए, यहाँ पर चार में थोड़ा सा पॉइंट दिए थे मिलाकर तो इस तरह से रंग दीजिए। तो अब अगर कुछ गलती भी हो जाता है तो अगर थोड़ा सा पॉइंट दिया हुआ है तो इससे कोई फर्क नहीं पड़ेगा, आप सुधार करके अगर एक के बदले दो है तो दो में रंग दीजिएगा। तो इस तरह का बेस्ट तरीका रहेगा, आपको गलत नहीं होगा। इसके बाद यहाँ पर क्वेश्चन बुकलेट है, तो क्वेश्चन बुकलेट को भी आपको फिलअप करिए। कहाँ पर दिया हुआ रहेगा तो क्वेश्चन पेपर के सबसे टॉप में ही एक नंबर दिया हुआ रहता है, तो इसमें आप नंबर लिख दीजिए और फिर इसके नीचे रंग दीजिए। और यहाँ पर सबसे महत्वपूर्ण एक गोला है, इस गोला को आप लोगों को बिल्कुल भी नहीं रंगना। अगर आप इस गोला को रंग देते हैं तो आपका ओ एम आर सीट रिजेक्ट कर दिया जाएगा, चेकिंग नहीं किया जाएगा।
यहाँ पर दिया हुआ है, यदि अभ्यर्थी नकल या कदाचार में दोषी पाया जाता है तो वीक्षक को कहा गया कि इस गोला को आप स्वयं भर दीजिए। अगर आप एग्जाम में चीटिंग करते हैं तो उस कंडीशन में वीक्षक द्वारा इस गोला को भर दिया जाता है और ओएमआर सीट का चेकिंग नहीं किया जाता। अगर आप गलती से भी इस गोला को रंग देते हैं तो आपको सीधे रिजेक्ट कर दिया जाएगा। इस गोला को बिल्कुल भी आप नहीं रंगिएगा। इसके बाद यहाँ पर वीक्षक का हस्ताक्षर है तो यहाँ पर टीचर सिग्नेचर करेगा और यहाँ पर आपको अपना परीक्षार्थी का सिग्नेचर है, स्वयं सिग्नेचर करना है। तो यहाँ से आप लोगों को क्लियर समझ में आ गया कैसे क्या O M R sheet fill up करना है, रोल नंबर किस तरह सही तरीके से फिलअप करना है। और यहाँ पर राइटिंग लिखने के लिए कहा गया है तो एग्जाम हॉल में भी ओ एम आर सीट में भी सेम इसी तरह का निर्देश रहेगा। तो अच्छे तरीके से आप लोगों को फॉलो करना है। हिंदी तथा अंग्रेजी दिया हुआ रहेगा तो किसी एक भाषा में आप लोगों को लिखना है। जरूरी नहीं है कि हिंदी या अंग्रेजी किसी एक भाषा में लिख सकते हैं। जब आप वेरिफिकेशन के लिए जाइएगा तो उस समय राइटिंग मिलाया जाता है। तो यहाँ से आप लोगों को क्लियर समझ में आ गया। और एडमिट कार्ड पर जो भी निर्देश रहेगा उसको अच्छे तरीके से आप एक बार पढ़ लीजिएगा, उसी अकॉर्डिंग आप लोगों को फॉलो करना है। और एग्जाम हॉल में वीक्षक द्वारा जो भी निर्देश दिया जाता है उसको सही तरीके से पालन करना है। अगर आप इस तरह से O M R sheet fill up करते हैं और निर्देश का पालन कीजिएगा तो बिल्कुल भी आपका O M R sheet reject नहीं होगा और आपका रिजल्ट आएगा। अभी बीस दिन बचा हुआ अच्छे तरीके से तैयारी कर लीजिए और आप एप्लीकेशन पर जाकर प्रैक्टिस सेट भी ज्वाइन कर सकते हैं। प्रैक्टिस सेट में आप लोगों को प्रैक्टिस सेट के साथ साथ ही हिंदी जी के करेंट अफेयर्स का इंपॉर्टेंट क्वेश्चन भी मिल जाएगा, पीडीएफ भी मिल जाएगा और साथ में वीडियो भी आप लोगों को प्रोवाइड करवाएंगे। तो जल्दी से जाकर आप प्रैक्टिस सेट ज्वाइन कर लीजिए, जिसमें आप लोगों को पचास प्लस सेट मिलेगा, साथ ही इंपॉर्टेंट क्वेश्चन भी मिल जाएगा।